जानिए किसने शुरू की कांवड़ यात्रा की परंपरा। Welcome to Astrotech Lab, my dear friends. आज हम आपको भगवान शिव को समर्पित कांवड़ यात्रा के बारे में बताने जा रहे हैं। कांवड़ यात्रा एक प्रकार की साधना है जिससे भक्त भगवान शिव के प्रति अपनी भक्ति को व्यक्त करते हैं। चलिए सबसे पहले जानते हैं कांवड़ यात्रा से जुड़ा पौराणिक इतिहास। मान्यताओं के अनुसार सबसे पहले परशुराम जी ने कांवड़ में जल भरकर भगवान शंकर का जलाभिषेक किया था। परशुराम जी अभिषेक करने के लिए गढ़मुक्तेश्वर से गंगा नदी का जल लाए थे और पुरा महादेव में भगवान शिव का अभिषेक किया था। आज भी इस परंपरा को आगे बढ़ाते हुए श्रावण के महीने में गढ़मुक्तेश्वर से जल लाकर लाखों लोग पुरा महादेव का जलाभिषेक करते हैं। कुछ लोगों का यह भी मानना है कि श्री राम एक कांवड़िया थे। उन्होंने बिहार से सुल्तानगंज से कांवड़ में जल भरकर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में शिवलिंग का जलाभिषेक किया था। एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार इस परंपरा का इतिहास समुद्र मंथन से जुड़ा हुआ है। समुद्र मंथन में निकले विष को भगवान शिव ने पी लिया था और उन पर इस विष के नकारात्मक प्रभाव होने लगे थे। भगवान शिव को इन प्रभावों से मुक्त करवाने के लिए उनके परम भक्त रावण ने कांवड़ में जल भरकर पुरा महादेव मंदिर में भगवान शिव का जलाभिषेक किया और इससे भगवान शिव विष के नकारात्मक प्रभावों से मुक्त हो गए। यहीं से ही कांवड़ परंपरा का प्रारंभ हुआ। आज भी शिव भक्त कांवड़ परंपरा का पालन करते हैं और आस्थापूर्वक कांवड़ में जल भरकर शिवलिंग का जलाभिषेक करते हैं। इस परंपरा के तहत दो मटकियों में किसी नदी या सरोवर का जल भरा जाता है और फिर उसे बांस में दोनों तरफ बांध दिया जाता है। यह एक तराजू की तरह प्रतीत होता है। इसे अपने कंधे पर उठाकर यात्रा करने वाले लोग कांवड़िया कहलाते हैं। भक्तजन गेरुआ रंग के कपड़े पहनकर नंगे पैर भोले बाबा की जय जयकार करते हुए कांवड़ यात्रा करते हैं और अंत में किसी शिव मंदिर में अपने आराध्य का जलाभिषेक करते हैं। यह यात्रा काफी कठिन होती है और यात्रा के दौरान विश्राम करते समय भी कांवड़ को जमीन पर नहीं रखा जाता है, इसे किसी पेड़ पर लटका दिया जाता है। यह यात्रा एक उत्सव की तरह निकाली जाती है और यह भगवान शिव के प्रति आस्था का प्रतीक है। I hope today's information helps upgrade your knowledge with Astrotech Lab. Please subscribe, like, share or don't forget to click on bell icon for next alert. See you soon in next session. Thank you.